नमस्कार गुड मर्निंग सभी बचों को और आप लोग जो है मैथेमेटिक्स में आगे बनाते रहिएगा यह एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप एक अच्छे मार्स को जब लाइएगा तो आप जो है बहुत अच्छे जो है डिमियन को प्राप किजेगा तो अच्छे ढंग से आप लोग को मैथ बनाना है तो चलिए आज हम लोग तीरकडवीती में आगे हम लोग बढ़ते हैं और सुन किया जाए कूर्स को हम आपको पिछले क्लास में तेरह कोश्चन में बना रहे थे तो देखें उसी तेरह कोश्चन में एक और कोश्चन आज बनाते हैं तेरह का चार देखिए तेरह का चार जो कोश्चन है आपका वह है कि कौट और स्कौर पाई बटा च्छो प्लस और सेट पाँच पाई बटा में च्छो प्लस थी टैन और स्कौर पाई बटा च्छो दिया का करता है कि इसका पहलू निकाली है देखिए इजी कोश्चन है कोई कठीन नहीं है हम कहें थे कि पहले आप डिगरी में जदी बदल देते हैं तो आपका काम जो होगा थोड़ा सा असान हो जाएगा क्योंकि डिगरी में आपको सब कुछ याद है तिंद कलास से ही पढ़े तो यह आपका हो गया कि कोट और स्पायर तिस डिगरी लिखा होगा है प्लस कॉसेक देखिए पांच गूने एक सब और सी बाटा में आप जब चुखाव किजिएगा ते तो तीस बार में कटेगा और तीस पाचे देड़ सब होता है मतलग कि और इसको हल किजिए तो पाइबेशिक सही हम करें है कि तीस डिगरी होता है आप इसका मान जानते हैं इसका भी मान जानते हैं इसको थोड़ा सा चेंग करना है आपको तो देखिए तो कि कोट और सपायर तिस डिगरी जैंके तिम रह गया फॉसेक 180 में से 30 खटा ल अब आप सुत्र पर आए कि कोड़ और स्वाइर तिस डिगरी कॉसेक एक सवसी माइनस ठीटा बराबर सुत्र होता है आपका कॉसेक ठीटा तो यह हो गया आपका कॉसेक तिस डिगरी अब आप मान रखे और हल किजे इसको इसका मान हो गया आपका रूट तिरी का बर स्वाइर पलास कॉसेक तिस डिगरी का मान दू होता है और तिरी टाइन स्कॉरव तिष्ट कमान वन डाइ रूट स्वाायर है तो स्वायर कर देजे फिल किझे देखिए रूट ठीवक किजेगा तो तीम हो जाए बल्स बू हो गयां यहां हाल किजेगा तो इसको आप लोग बना लीजिए कोई कठीन कोशन नहीं है यह कि आज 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 कि आज कि आज कि कि आज आज कि आज कि आज कि आज पूंजें पूंजें ज़िए लेक्स्ट को अब आप लोग देखिए विल्कूल अच्छे ढंग से आप लोग बनाते रहिएगा देखिए विल्कूल समझ में समझ समझ करके बनाते रहिए तेरा का च्छो देखिए तेरा का शिक्स कोश्चन जो है थिरी साइन पाई वाई शिक्स है इंटू सेख पाई वाई थिरी है माइनस फोर साइन पाई पाई वाई शिक्स है और कोट पाई वाई फोर है देखिए हल करने के लिए आप लोग क्या किजें पाई के जगह पर 180 डिगरी रख करके पाई के जगह पर 180 डिगरी रख दीजे और इसको हल करके डिगरी मिला दीजे ताकि आपका काम थोड़ा सान होजेगा तो देखिए कि 3 साइन एक सवसी वाई शव कीजेगा तो 30 डिगरी हो जाएगा और सेख एक सवसी में तीन से भाग दे देजिए तो 60 डिगरी हो जाएगा माइनस 4 साइन एक सवपचास डिगरी इंटू कोट फोटी 5 डिगरी हो जाएगा हम लोग डिगरी में इसको बदल लिए पाई के जब अपप एक सवसी रखते हुए अब देखे तो थोड़ा कि थिरी साइन 30 डिगरी जैंके तेम 660 डिगरी माइनस 4 साइन अब इसको क्या किज़े कि एक सवसी माइनस 30 कर दिज़े इन्टू कोट फोटी 5 डिगरी का इसका तमान जानते ही है तेंट कलास से ही जानते हैं अब इसको हल किया जाए तो 3 इन्टू 1 बाई 2 हो गया साइन 30 डिगरी कमान होता है माइनस 4 साइन एक सवसी माइनस ठीटा साइन ठीटा होता है तो साइन 30 डिगरी हो गया और इसका मान हो गया एक अब हल किज़ेगा तो दो दो देखिए कट रहा है तो 3 माइनस 4 होए साइन 30 कमाने कवट्टा दो दो दोनी 4 तो 3 माइनस 2 इस इक वोल टू 1 आपका इंसर हो जाएगा इसको आप लोग बना लेजिए बना ये तो चल्वार रहा है आगे बढ़ा जाएं लेकिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं तुरंत लाइब क्लास में भी आप लोग के लिए आएंगे इसलिए आप लोग अपने स्पीड को धीरे धीरे मेंटनेंस करना शुरू किजिए ताकि लाइब क्लास में आने के बाद में भी आप लोग और मजा आएगा भी ऐसा बात नहीं है तो आप लोग थोड़ा स्पीड बढ़ाएगा तब जाकर पूँआ संभव होगा तो चलिए इसको मिटा देते हैं देखिए चौदा का पहला कोशन देखिए जो बचे हुए कोशन हो गए हैं उसको आप लोग ड्राइ करके थोड़ा बनाएगा जो नहीं बनेगा उसे मेरे वाट से परसेंट कर दिजेगे कि कि सर्या या कोशन जो है नहीं बन रहा है उसको बना दीजिए मैं उसको तुरंद बना करके वीडियो बना दूँगा देखिए साइन असक्यार 200 डिउर है प्लस साइन असक्यार टूइ टूऀ टिडिगरी है प्लस इन सक्था टूए टिगरी है प्लस साइन सक्था 370 डिगरी है बराबर दू पुरूफ करना है कि इतना बराबर दू होगा देखिए तो थोड़ा सा समझे इसको साइनसक्कार 180 पलस 20 लिख दीचे है कि साइनसपार 217 – 20 निख दीज्या पलस साइनसपार 2710 लिख दीचे हैं 360 प्लस 10 लिखने हैं हम एक बार बताये थे पिछले वीडियो में एक दो वीडियो पहले आप देखिएगा कि जहां अस्कौाइर लिखा हुआ हो वहां तो आपको सुचना ही नहीं है कि माइनस भी लिखना है क्यांकि माइनस भी होगा तो अस्कौाइर उसको प्लस बना देगा माइनस मैनस अपका प्लस हो जाएगा सिर्फ आपको ध्यान देना है कि 270 पर साइन कौस में बदलता है और 180 और 360 पर साइन साइन में ही रखता है यह बताये हुए हैं आप लोग साइन एक्सवासी प्लस ठीटा साइन ठीटा होगा और अस्कौाइर है तो माइनस तो सुच नहीं नहीं है तो साइन अस्कौाइर बिश्टिग्री हो जाए इसको देखिए आप लोग कि शाइनस प्रदस ट्रीप हो जाएगा इन दोनों को एक सांथ यो यह आप अब ऑफ जो कि आपको पूरूफ कर रहा था आप इसको बनाइए अच्छा क्वेश्चन है झाल झाल अब आप लोग देखिए नेक्स्ट कोशन क्यों बढ़ा जाएं इसे मिटा देते हैं पंदरह का देखिए कोशन पंदरह में भी दो कोशन दिया हुआ है एक बना देते हैं एक आप लोग उसी धंग से बना देजिएगा पंदरह का दूर करता कि इसका मान आप लोग निकाली कोशन नोट कीजिए बना देते हैं झाली कोशन देते हैं झाली कोशन देते हैं याली कोशन देते हैं यह साइन में भी कभी कभी कोचन देता है और याद रखिया गए भी बहुत इंपॉंटेंट कोचन इसका भी अंसर दो ही आता है आप जब लोग जानगे कि तभी आएगा जो साइनस का ठीटा कोस असका ठीटा दूब बन जाए तो एक हो जाता आए फिर साइनस का ठीटा कोस पाइबाइट जयांकि रहने देज्ए साइनस का ठीटा एक मीज़ें के दिरौने देज्यें प्लस साइनस का पाइबाइड दू अगर आप पाइबाइट जुड़ देते हैं तो थी की पाइवाइट हो जाएगा देखिये तो जूड़ करके है कि π फाई भाई दू प्लस पाई बै एट पाई बैए हिगा कि नहीं sup लगत प्रपाई प्लस छाइए ठोर पाई कितना होगा लेट हो गया ले grande फिरी इसको आप लोग ऐसे सकते थे और इसको डेखिए हम लोग क्या लिखेंगे की sinus वाई भाई दू आप प्लस सब्सक्राइब करेंगे तो अब क्या होगा कि साइन अस्कार पाइबाइब एट जैंके तेम रह गया साइन अस्कार फिरी पाइबाइब एट भी आपका जैंका तीम रह गया कि पाइब दू मतलब नवे डिगरी होता है साइन असकार फिरी पाइब नवे डिगरी प्लस ठीटा होता हुआ है कि यह आपका होगया साइन असकार फिरी पाइबाइब अब आप देखेए शूतर वा नुट गें चायथ कुछ सपर्ट तीता एक होता है और सं आ।सका ठीता को ऐस्ट टीता एक होता है और एक और एक आपका मिल करके की हो जाएगा इसका शोडset पहले दिया आप लोग के के दो ऐसे कोचाँन गाम इसर अधा है बना दी जे और झाल झाल बाल झाल देखिए अब नेक्स्ट कॉच्चन के रवढ़ा जै सुरह का पहला कोशन देखिए सुरह का पहला बनाने से पहले एक बात ध्यान में रखिए अगर कहीं साइन 6 डिगरी लिखा हुगा है इसको आप लोग कहेगा कि यह कॉस्ट एटी फोर डिगरी के बराबर है कारण है कि इसको देखिए तो आप क्या कर सकते थे साइन 90 डिगरी माइनस 84 डिगरी आप लिखते की नहीं तो साइन 90 डिगरी माइनस ठीटा बराबर कॉस्ट ठीटा होता है तो देखिए इसको आप इसमें चेंज कर सकते हैं साइन वाला एंगिल और कॉस्ट एंगिल जो है दुनों जोड़ने पर आपका अगर 90 डिगरी हो जाता है तो उसका आप इंटर्चेंज कर सकते हैं इसे मानेज़े कि कहीं साइन 12 डिगरी लिखा हुआ है और इसको कॉस्ट में इंटर्चेंज करना है तो 90 में से 12 घटा लिजिए आप इंटर्चेंज कर दीजिएगा तो 78 डिगरी हो जाएगा वही कॉस्ट में 78 डिगरी के वराबर हो जाएगा अब आप लोग इस बात को सम हुआ है कि आपको साइन स्काइर चोविश डिग्री साइन स्काइर बारह डिग्री साइन स्काइर अठारह डिग्री मतलब इस कोश्चन में क्या है चोव चोव के अंत्राल पर पूरा नवे डिग्री तक दिया हुआ है और इसका मान जो है आपको प्रूप करना है कि एट होगा तो हम क्या कर रहे हैं देखिए इधर से जब छोव लिजेगा तो इधर से 84 ले लिजे क्योंकि दोनों का योग एक होता है होता है तो नम जाकर कि इसका माने खुझेगा देखिए क्या कोहे हैं कि साइन असकोर जोब yhteलीजेगा दोनों यह को स्ट Middle से साइन असकोर बारथ लिखुए दिजेगा तो इधर से जो है साइन स्कायर सेवेंटी डिग्री लिख दीजिए सेवेंटी एट डिग्री क्योंकि डॉट डॉट दिया हुआ है तो सारा चीज दिया हुआ है छोचो के अंतराल पर है अब आगे बढ़ा जाए देखिए थोड़ा साथ कोशन को इसमें 12 के साथ सेवेंटी एट को लिख दीजे तो अठारों के साथ उधर से अब सेवेंटी एट में बहतर लिखिए देखे साइन 18 डिग्री जब दिखेंगे एक इधर से लिख दिए तो इधर से लिख दिए तो साइन असपार सेवेंटी टू डिग्री अभी देखिए इसको नहीं लिखे है कहीं प्लस अब इधर से जब 24 लिखिएगा 24 डिग्री तो इधर से देखिए तो 72 में इसे 6 घट आएगा तो 64 होझाएगा तो यहाँ है साइन असपार 66 डिग्री होझेगा क्लिए informal प्लस और 24 में च्खो जोड़ यह 30 होझेगा तो साइन अस्पायर जब 30 डिगरी लिखेगा तो 30 के सांथ उधर से 60 डिगरी बजएगा फिर साइन अस्पायर जब 36 लिखेगा 36 तो उधर से साइन 54 डिगरी हो जएगा फिर इधर से साइन 36 में 6 जोड़ेगा तो 42 डिगरी जब लिखेगा तो उधर से आपका जो है 48 डिगरी बज़ेगा 48 डिगरी और एक जो लास्ट में जो बच्चा हुआ है आपका साइनस का 90 डिगरी अब ऐसे मी बात धान में रखिए जदी दोनों को जोड़ने पर 90 डिगरी आ जाता है तो मान एक होता है मान क्या होता है एक होता है 6 और 84 जोड़ दिजएगा 90 हो जागा ना कारण होता है कि इसको आप क्या चेंज कर सकते थे 90 माइनस 6 कर सकते थे 90 माइनस 6 तो 90 माइनस ठीटा बराबर को सठीटा होता है तो इसका भी मान आपका एक हो गया तो एक लिक दिए इसका भी मान एक हो गया इस भंग से किने एक दो तीन चार पांच छे साथ और 90 डिल का मान एक होता है जो की आठ हो गया तो आप एक प्लस एक तीन चार पांच छे साथ और आठ हो गया और यहीं आपको पुरूप करना था इसको आप फ़रा से एक बार हल करके देखा दीजिए कोश्ट में कि साइन अस्पाइर 6 डिगरी प्लस साइन अस्पाइर 84 डिगरी देखिए 8 कैसे हुगा है तो साइन अस प्लस प्लस पाहर शटाव तो यहाँ इस घंस से एक हो जाएगा यह वह एक हो जाएगा रही सबस्क्राइब थेक बेरा पुरूप कर सकते हैं हो अब आप लोग इसको बना मैं तो बना लिए होईएगा आप लोग आगे बढ़ा जाए देखें नेक्स्ट कोश्चन पर हम आते हैं सोरा का तीन कोश्चन आप लोग लिखें सोरा का तीन कोश्चन दिया हुआ है कि कॉस्ट फिरी पाई बाई दू प्लस एक्स है इंटू कॉस्ट फिरी पाई बाई दू माइनस एक्स दिया हुआ है पलस कॉस्ट फिरी पाई प्लस एक्स दिया हुआ है और बराबर आप वो वन प्रूफ करना है की होगा है यही आपका कोश्चन दिया हुआ है ध्यान पुर्वक देखिए आप लोग देखिए कैसे बनाते हैं थिरी पाई बाई दू मतलब जो होता है टू सेवेंटी डिग्री दू सातर डिग्री होता है सिर्फ फर्मुला पर बहुत गौर कीजिए आप लोग एकदम फर्मुला पर दिया हुआ है कि कॉस्च दू सातर प्रस ठीटा थिरी पाई गए दू प्रस ठीटा तो दू सातर पर कॉस्च साइन में चेंज होता है और यह फोर्थ कॉाडेंट का मान है जहां पर कॉस्च पोजेटिव होता है तो कॉस्च हो जाएगा यह मान हो गया साइन एक्स हो गया साइन एक्स के दू सातर प्रस ठीटा कॉस्च दू सातर प्रस ठीटा साइन ठीटा होता है और कॉस्च तीन साथ प्रस ठीटा का ति और दूसर सतथर माइनस ठी टांथ स्वगेया प्लस Informa थीटां टेनं किसला प्लस प्लस ट थीटा को यहां पर आपका को ठाल करना तो sine x into cos x जो केते हूं 10X का सूत्र होता है कि sine x बटा cos x और इसका सूत्र होता है कि cos x बटा में sine x होता है तेन्ध क्लास में भी आप पढ़े हैं अब LCM ले ले लिजे तो sin x cos x जब केते हूं इसमें आप sin x into cos x आप ncm ले लिए तो इसमें multiply कीजेगा तो sin square x हो गया आई इसमें multiply कर दीजे cos square x हो गया और sin x cos x कट गया sin square theta cos square theta होता है आपका एक जो की proof करना था बिल्कुल ऐसे question आप बना सकते हैं मेहनत करने क्यों सकता है तभी जो है हम लोग तेकिए regularity के साथ जब दी बनाते रहे तब ऐसा कोई मूश्किल काम नहीं है IAC में 95 नंबर जो है mathematics में जदी आप लोग 95 या इसे उपर लाते हैं तो आप एक अच्छे marks को पकड़िएगा 90% पार करना जुरूरी है क्यांकि अभी फिलहाल में जो है दो-तीन बर्सों में जो है बचे जो है पढ़ाये लड़के 90 को भी पार बहुत लड़के कर रहे हैं इछले साल ही जो है करी-करी 60 लड़कों ने mathematics में 90 पार किया था मेरे पास का तो आप लोग भी उसी ढ़ंग से मेहत आप लोग को करना है तो चलिए इसको बनाईए तब आगे हम लोग बनाते हैं कर दो आप लोग लोग को बनाते हैं बनाते हैं आगे बना जाए समझे हैं थोड़ा साब अगला कोशन पर आएज़ें कि यह तो सोरा कचार बना देते हैं देख लिजी ऐसे आप लोग ही बना सकते हैं कि कॉस पाई प्लस ठीटा इन्टू कॉस माइनस ठीटा बटा में सान पाई माइनस ठीटा इन्टू कॉस पाई बाई धू प्लस ठीटा पाई मतला एक सवसी होता है पाई वेदू मतला नमे डिगरी होता है आप आप लोग समझ गए लिए देखिए कॉस्ट एक सवसी प्लस ठीटा माइनस कॉस्ट ठीटा होता है इस धंस सुत्र जदी एकदम याद है खूब बढ़िया से तब ही जाकर के ऐसे कोशन को तेजी में बना सकते हैं कॉस्ट एक सवसी प्लस ठीटा जब लिखा हुआ है तो ठर्ड क्वाडन की बात है जहां कॉस्ट निगेटिव होता है और कॉस्ट माइनस ठीटा परागर कॉस्ट ठीटा होता है बटा में आईए साइन एक सवसी माइनस ठीटा साइन ठीटा होता है और कॉस्ट नबे प्लस ठीटा जो है कॉस्ट नबे प्लस ठीटा माइनस साइन ठीटा होता है तो माइनस माइनस तो आपका प्लस हो गया है प्रूफ करना था नेक्स कोशन देखे 17 का पहला है 17 का पहला आपको चीन बताना है कि पोजेटिव होगा कि निगेटिव होगा पैन पचीस सब डिगरी दिया हुआ है पैन पचीस सब डिगरी पिछले एक बार क्लास में भी आपको ऐसा कोचन समझाये थे कि कौन सा एंगिल पोजेटिव होगा कौन सा निगेटिव होगा इसमें भी आपको साइन बताना है कि पोजेटिव होगा कि निगेटिव होगा पहले आप खोजे कि 25 डिगरी किस क्वार्डेंट में हैं तो यहां से देखिए तो ज़रा इसको 0 कहते हैं इसको 90 ए 180, 270, 360, 450, 540, 90 कंत्राल बसा जा रहे हैं 9, 63, 72, 81, 900, 990, 1080, फिर इसमें 90 जोड़ियेगा 1170, इसमें जोड़ दीजे 1260, 1350, 1440, 1530, सूरह बीस, सत्रह दस, अठारह सोग इसके बाद इसमें आईए 90 खटा देजे, तो आपका हो गया 1910, इसमें से 90 खटा आईए, तो बीस, सो आपका क्या हो जागा, इसमें से, 1910 में से 90 खटा आईएगा, तो 0, 2 हो गया जोड़ना था ना, 90 जोड़ना था, 90, 10 के 0, 80, 2000 हो गया आपका फिर 2090 हो गया, इसी खटा से 2180 हो जाएगा, 2270 हो जाएगा, फिर आपका 2360 हो जाएगा, फिर 2450 हो जाएगा, अब देखिए, पचीस सो में हम लोग घेले हैं तेहां पर 2540 हो जाएगा, मत्रक इसी क्वाड़न का आपका बात दिया हुआ है, लेकिन यह नहीं है कि आप कहिएगा कि इतना हम लोग ऐसे ऐसे गुणा भागा करेंगे, तब तो यह बहुत कठीन बात हो गया, तो आपको इतना नहीं देखना है, समझेए थुड़ा सा अब देखिए तो इस ड्हंग से आपको इतना काम नहीं करना है, अब आप क्या कीजेगा इसमें पहले, इतना मिटा देते हैं पहले समझेए आप जानगे कि फोर्स क्वाडियर्ट में है तो यह तो निगेटिव होगा है, लेकिन पचीश सो लीफ करके और इसमें नपे से भागा देदीजिए, नाइन नाइन कर जाता है, अब नाइन का भागा आप देदीजिए पचीश, दूसर पचास में, तो भागा देखिए त से सतर हो गया, और नौ साते तीरे सट होता है, आपका सेवें से सबच जाएगा, मतलग कि सताइस है और कुछ आपका जो है रिमेंडर बचा हुआ है, से सबचा हुआ है, और इस ढग से आप जो है गिनिये, देखिए, यहां से गिंती आपको नहीं चालू करनी है, यहां पर आपको एक चालू करना है, कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 27 तक जाना है, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, और 27 के बाद जो हसे बचा हुआ है, वह आपको इस क्वार्ट में ला देगा, मतलग कि 4th क्वार्ट में एंगिल दिया हुआ है, इतना भी नहीं गिनना है, तो अब आप देखिए, एक और बात ध्यान में डालिए, आपको बता देते हैं, की फिर से थुड़ा सा समझेगे, यहाँ पर आप जानते हैं कि हमको एक तेना है, इसमें 4 जोड़िये तो 5 हो जाएगा, फिर 4 जोड़ दीजिए, 9 हो जाएगा, फिर 4 जोड़ दीजिए, 13 हो जायगा, फिर 4 जोड़िये गा, कि फिर से समाझ लीजे थोड़ा देखे क्या कहें हैं यहां से याद को सुरू करना था था एक लिख दिए एक में चार जोड़ा दिजी पाँच हो गया फिर नो में चार जोड़ा दिजी तेरह हो गया तेरह में तो आप यही से एक कीजिए उसमें चार-चार जोड़ करके बढ़ा लीजिए ऐसे नबे से भाग दीजिएगा तो 27 बार में गया है कुछ से इस बचा है आपको 27 तक गिंती करनी है तो यहां एक पांच नो तेरह सत्रह एकईस पचीस करके और कुछ से बचा हुए तक फिर 27 पर कि इसमें लगे तो फोर्स पारेंट में ट्रेंड जो होता है नेगेटिव होता है तो इसका चीन आपका क्या होजेगा नेगेटिव होजेगा इसी में दूसरा कोशन दिया हुआ है कि कॉस माइनस 2000 डि तो कॉस्ट 2000 होगी अब और कॉस्ट 2000 को चेक किजिएगा इसी के अधार पर कि देखें कि पोजेटिव है कि नेगेटिव तो क्या करना है कि 2000 में आप 90 से भाग देजिए जीरो पड़ जाएगा तो 9 9 भागा दूसर दूबार में जाएगा दो सेस बच गया फिर दूबार मे जाएगा तो सेस बचे यहां सेस बचा हुआ है 22 तो यहां तक 21 था कि नहीं आप देखिये तो एक इसे यहां परायथा गिंती में एक इसके बाद देखिए बाईस यहां आएगा और बाईस के बाद कुछ स्यस बचा हुआ है मतलब कि फ़र्ड क्वाडेंट की बाद और फ़र्ड क्वाडेंट में कॉस जो होता है नीगेटिव होता है third quadrant because क्या होता है negative होता है इस रहं से इसको भी आप बना सकते हैं तिसरा question आपको इसी में एक और दिया हुआ है कि cause 1 minus 3020 degree को बताएं देखी cause 1 minus 3020 को बताना है इसका चिन क्या होगा positive होगा कि negative होगा यही आपको बताना है देखिए कैसे बनाएंगे पहले cause 1 minus theta बराबर minus cause 1 theta होता है तो आप तो minus पहले निकाल लिए और cause 1 तीस 20 आप लिख लिए और तीस 20 को देखना है तो तीस 20 में 90 से भाग देदी जिए 0 पड़ जाएगा तो 9 भागा आप देखिए कि 302 है तीन बार में जाएगा तीन दू हो गया फिर तीन बार में जाएगा तो आपका जो है 56 बच लिए अब देखिए तो आप जानते हैं कि यहाँ पर 21 था 21 के बाद में 25 भी आता 25 के बाद 29 भी आ जाता 23 के बाद में आपको कुछ सेस बचा हुआ है तो जब सेस बचा हुआ है तो फर्ष्ट के बाद यहां सेकेंड क्वारेंट में ही नहें लेंगे हम तो पुखा हुआ है और शेकिर्ट में कौषेक जो होता है पॉजेटिव होता है लेकिंद उसमें पहले माइनध 사 khi है यह तो माइनधा इसका इसका मॉन तो पॉजेटिव विए उसमें गुणा कीजेगा तो क्या होँआ अबका निगेटी उगए IT इस बात को आप लोग समझ गए हुएगा आप लोग अपने मन से भी बना सकते हैं तो चलिए मिटा दें चलिए बहुत अश्री बात है एक दम इत्मिनान से घर पर जो है एक एक करके कोचन बनाते रहिए अभी तो हम लोग वीडियो के धुरूप पढ़ रहे हैं वीडियो डा जाएगा जड़ी आप लोग वाट्सेप के जरी मेरे कोचन के जवाब देते रहिएगा तो मेरा भी नोबल जो है बहुत अच्छा बनेगा आपके लिए इससे भी बेहतरीन बेहतरीन अभी तो हम लोग सुरूप किये हुए हैं कोर्स को स्टड़ी कर रहे हैं फिर आपको ए अठारो का एक पोचन देख लिए जाए अठारो का दूसरा अठारो का दूसरा देखे पोचन है कि टाइन पाई प्लस ठीटा बराबर पोट तू एन प्लस वन पाई बाई दू माइनस ठीटा आपको प्रूप करना है कि यह दोनों मान आपस में इकोल है जबकि एन जो है वह आपका पुडांग संख्या है कोई इंटीजर दिया हुआ है पुडांग संख्या मतलब इंटीजर दिया हुआ है तो देखिए तो हम लोग मान लेंगे कि एन बराबर वन मान लेते हैं कि वन वीए कि इंटीजर आप वन रख करके आप देखा दिजिए कि एले चेश व्राबर क्या है है कि तो इले. देखिये गावन रखिये गए यहां पर तो वहो जगा कि रखिये तो और होगर यह प्लस ठीटा और कैंपने प्लस ठीटा परबें इसके बाध में यहां अब रखिये स्राइजस में आई तो प्रेशस में क्या देख रहे हैं कि काम था दोलस एक ठीरी पाइवी दू हो गया है माइनस ठीटा दिया हुआ है तो कॉत फिरी पाइवे दू मैनस ठीटा बरागाटाइट धीटा होता है तो हम लोग क्या दिखें कि LHS और RHS आपके क्या है इक वल इस धंग से जो है आप इस कोशन को बना सकते हैं कोई एक इंटीजर एन के जगव पर रखना है और रखने के बाद में जो है आप LHS बराबर जो है RHS पूर्ट कर दिजे तो होजेगा इसी के जैसा जो है अगले एकसरशाइज को अब आप लोग बना सकते हैं तो अगले एकसरशाइज की बरात की जाए तो देखिए इसमें कुछ सुत्र आपको पुले पुरासा देखना हो देगे कंपांड एंगील अगला चेप्टर आपको दिया हो उसको देखे इतना मिटा देते हैं पहले कंपांड एंगेल कंपांड एंगेल संजुब्त कुन का हिया इसको इंगलिस को जंदी में का हिने संजुब्त कुन if true angle is written by a plus b a minus b 3a plus b height a minus 3b मनें इस तरह से दो एंगल को जोड़ या घटा के रूप में addition या subtraction के रूप में लिखा जाता है तो ऐसे एंगल को हम लोग compound angle करते हैं then it is called compound angle इसे क्या कहा जाता है compound angle कहा जाता है इसे मिटा देते हैं समझेए थोड़ा से क्या लिखे हैं इंदी में भी लिख लिजे इस जादी दो फोड़ को a प्लस भी a माइनस भी फिरी फिरी प्लस भी फाई ए माइनस फिरी भी के रूप में लिखा जाए तो अईसे पूर्ट कंपाउंड एंगल कर लाते हैं अब कंपाउंड एंगल कर लाते हैं .... stuk-2 कंपाउंड एंगल समझ गए होएगा कि किस को पहते हुआ तो कंपाउंड हैंग इंगल से समन्दीत जो है आपकुछ फर्मूला पहले याद कर liजिए तब को षथम बनाना असान हो जाएगा आपके लिए तो पहला फर्मुणा लिखी है SINE A पलस B SINE A पलस B गराबस सुत्र होता है साइन A पलस B is equal to SINE A into cos B plus cos A into sin B होता है सुत्र पहले आप बार बार लिख करके याद कर लिजेगा दूसरा लिख दिजे कि कॉस ए प्लस बी पर आप लस बी बराबर होता है कॉस ए इंटू कॉस बी माइनस साइन एंटू साइन भी होता है तिसरा सुत्र देखे 10A प्लस बी तो 10A प्लस बी बराबर होता है कि 10A प्लस 10B बटा में 1 माइनस 10A इंटू 10B होता है इन तिनों सुत्रों को आप नुट किजिए देखिए थोड़ा सा उपर से मिटा देते हैं आप लोग वीडियो पहुच करके इसको लिख लीजेगा एक एक जामपल दे देते हैं तब आगे सुत्र इसमें लिखवा करके और आप लोगों को कोशन हम बताएंगे समझे थोड़ा सा मान लिए कि हम कहते हैं आप से कि साइन सेवेंटी फाइब डिगरी का मान निकालिए साइन सेवेंटी फाइब डिगरी का मान क्या हुआ अगर आपको डिरेक्ट नहीं निकालने आता है तो आप इसको दो एंगिल के योग के रूप में लिखिए जिसका मान आप जानते हैं आप क्या-क्या जानते हैं 0 डिगरी का जानते हैं 30 डिगरी का मान जानते हैं मैंटी क्लास में पड़े हैं 45 का जानते हैं 45 का 60 डिगरी का जानते हैं 90 डिगरी का जानते हैं और इन ही दो एंगिल में से माने कोई दो चुनिये जिसको जोड़ने घटाने पर इतना आ जाना चाहिए तो आप इसको लिख सकते एक जगह पर 45 भी के जगह पर 30 रखना है तो तुड़िये तो क्या कहिएगा कि साइन एंटू कॉस भी पलस कॉस एंटू साइन भी सुत्र पर तुर दिये देखिये इस उत्र पर हम तुर दिये अब क्या होगा कि साइन 45 डिगरी कमान एक बटा रूट दूर होता है कास दिगरी कमान रूट 3 बटा 1 होता है इसका मान एक क्या होता है अब अफ्थल किजे तो 2 रूट 2 आपका LCM हो जाएगा अब उपर मैं देखिये तर्यरी बच गया फर वन बच गया रूट 3 बच गया हो रूट 3 पलस वन बटा दूरफ 2 मान होता है कि इसका साइन सेवेंडी इसमें और भी अभी मायना सुट्र आपको लिखना बाकी है तो अगले कलास में हम लोग इसमें कुछ पोश्चन देखेंगे सुट्र को पहले समझेंगे और तम जो है कोश्चन बनाना शुरू करेंगे बहुत मन लगा करके पढ़ने के और सक लगता है इसका कारण है कि आप लोग जो है मैटिक में जो भी नंबर लिये हुए हैं उस नंबर को जदी पार करना है तो उसी धंग से न हम लोगों को महनत करना होगा जैसे आप लोगों ने मैटिक में महनत किया है और एक बरस जब आप आगे हो गए हैं और एक सल आगे आ तो आप लोग को और थोड़ा जो है पधी की मेहनत करना चाहिए तो चलिए आज के लिए इतना ही फिर आगे हम लोग अगले क्लास में फिर मिलेंगे तब तक के लिए सभी बचों को बहुत बहुत धन्यवाद मन लगा करके विडियो देखते रहें